दोस्तों आपका स्वागत है आज के फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप dot com domain name register कर सकते हो अंडर वन हंड्रेड रुपीज़ में। तो सबके बारे में जानने के लिए और चीप प्राइस में dot com domain register करने के लिए आज का वीडियो देखते रहिए। तो दोस्तों आज के टाइम में अगर आपको चीप प्राइस में dot com domain name register करना है तो आज के वीडियो के अंदर जिस ऑफर के बारे में आपको बताने वाला हूँ, ये ऑफर ये साल का आखिरी ऑफर हो सकता है। इसका रीज़न मेरे ख्याल से आपको ऑलरेडी पता होगा कि वेरीसाइन और आईकैन ने मिलकर .com domain की प्राइस इंक्रीज कर दी है और ये सितंबर मंथ 2021 से इंक्रीज हो गई है। तो अगर आपको एक जो आपका favourite dot com domain name register करना है चीप प्राइस में, तो आज का वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। आज के वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको सब कुछ लाइव दिखाऊंगा किस तरह से आपको dot com domain name under one hundred rupees में परचेस करना है। तो चलिए चलते दोस्तों हमारे कंप्यूटर स्क्रीन में, वहां पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के अंदर दिखाता हूं। यहाँ पर दोस्तों आपको देखा जाएगा जिस वेबसाइट में अभी .com domain का ऑफर चल रहा है वो वेबसाइट का नाम है 123-reg, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो ये वेबसाइट के अंदर आपको अभी काफ़ी चीप प्राइस में .com domain name मिल रहा है। तो सिंपल आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक दे दूंगा, इसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको आपका फेवरेट डोमेन नेम सर्च करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने डोमेन नेम लिख लिया है। डोमेन नेम लिखने के बाद आपको सिंपल यहाँ पर सर्च बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको दोस्तों देखा जाएगा .com domain पे अभी ऑफर चल रहा है, तो ये डोमेन नेम है वो आपको मिल जाएगा ओनली ऑन 0.99 पाउंड्स में। अगर इसको हम यहाँ पर पाउंड्स टू इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करें तो ये हंड्रेड रुपीज़ समथिंग होता है, जो कि बहुत ही चीप है। तो यहाँ पर सिंपल हमने डोमेन नेम ऐड कर दिया है। सिंपल इसके बाद हम ऐड टू बास्केट के ऊपर क्लिक करेंगे। बास्केट के अंदर ऐड हो चुका है। इसके बाद कंटिन्यू टू चेकआउट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद सिंपल हमें जाना नीचे, यहाँ पर आपको देखा जाएगा continue to purchase, continue with purchase के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर हम सिंपल वन ईयर के लिए रजिस्टर करेंगे, वन ईयर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर देखा जाएगा ये वेबसाइट बिल्डर है, इसको भी के लिए हम यहाँ से रिमूव कर देंगे। तो यहाँ पर आपको देखा जाएगा अब ये डोमेन नेम हो गया है जीरो पॉइंट नाइन्टी नाइन पाउंड्स का। इसके बाद सिंपल हम सिक्योर चेकआउट के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका एक अकाउंट क्रिएट करना होगा। डिटेल ऐड करने के बाद आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है। पर्सनल डिटेल ऐड करने के बाद आपको कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सिंपल आपको जो भी चूज करना है, ऑफर वगैरह आपको चाहिए वेबसाइट से तो यस कर दीजिए, वरना नो के ऊपर क्लिक करके एग्री के ऊपर आपको टिक मार्क करके क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है।
तो यहाँ पर हमारा अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। इसके बाद सिंपल हम कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर देखा जाएगा कि हमारा जो अब टोटल है वो हो चुका है 0.99 पाउंड्स। यहाँ पर जो पहले टैक्स ऐड हुआ था वो अब ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो चुका है और अब हमारा टोटल है 0.99 पाउंड्स। इसके बाद सिंपल हम टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके पेपाल की मदद से पेमेंट कर देंगे। यहाँ पर आपके पास पेपाल का भी ऑप्शन है तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपके पास डेबिट कार्ड वगैरह है तो इसका भी यूज़ करके आसानी से आप यहाँ पर पेमेंट कर पाएंगे। तो सिंपल यहाँ पर मैं पेपाल ईमेल एड्रेस लिख लेता हूँ। तो यहाँ पर सिंपल मैं लॉगिन कर लेता हूँ पेपाल अकाउंट में। इसके बाद आपको यहाँ पर सीवीवी नंबर ऐड करना है जो आपके डेबिट कार्ड के पीछे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर बैंक की तरफ से मुझे मैसेज आ चुका है one hundred point seventy rupees debit हुआ है मेरे डेबिट कार्ड से। यहाँ पर आपको देखा जाएगा एक बार ये जो कंप्लीट ऑर्डर है, मतलब कि ये जो आपके पास मैसेज आया है इसका आपको स्क्रीनशॉट लेकर रखना है। यहाँ पर इसके अंदर आपका ऑर्डर आईडी नंबर होगा। तो यहाँ पर हम ईमेल ओपन करते हैं। यहाँ पर आपको देखा जाएगा जीमेल के अंदर एक ईमेल आया है, इसको हम ओपन करते हैं। Congratulation on your new purchase. इसके बाद यहाँ पर आपकी ऑर्डर डिटेल है। इसके बाद हम चेक करते हैं हमारे अकाउंट के अंदर लॉगिन करके। लॉगिन के ऊपर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम मैनेज के ऊपर क्लिक करेंगे डोमेन के सामने। यहाँ पर आपको देखा जाएगा डोमेन नेम सक्सेसफुली 1 ईयर के लिए रजिस्टर हो गया है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा हमने आज है 3 सितंबर 2021 इस आज को हमने रजिस्टर किया है और ये डोमेन नेम एक्सपायर होगा 3 सितंबर 2022 को। इंस्टेंटली रजिस्टर हो चुका है, पेमेंट सब कुछ हो गया है। तो ये डोमेन नेम है वो हमें 100 रुपीज़ में मिल गया है। यहाँ पर आपको देखा जाएगा अब मैं आसानी से इस, अब मैं आसानी से यहाँ से इसको मैनेज कर पाऊँगा। इसके नेम सर्वर वगैरह चेंज करके, इसका डीएनएस वगैरह चेंज करके मैं ये डोमेन को आसानी से अब यूज़ कर पाऊँगा। यहाँ पर आप देखिए जो मैंने डोमेन नेम के नेम सर्वर के ऊपर क्लिक किया, आप यहाँ पर आपके नेम सर्वर ऐड करके आसानी से आपके डोमेन को मैनेज कर पाएंगे। तो इस तरह से यहाँ पर हमने जस्ट 100 रुपीज़ में dot com domain name register कर लिया। तो इस तरह से आप काफ़ी cheap में 123-reg से 123-reg से dot com domain name purchase कर पाएंगे। पेपाल का ऑप्शन अवेलेबल है तो ये बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि मैंने जो भी पेमेंट किया है वो डेबिट कार्ड से किया है, ना तो क्रेडिट कार्ड से। तो अगर आपके पास जो वीज़ा मास्टर कार्ड का डेबिट कार्ड है तो इसको आप पेपाल का अकाउंट ओपन कर लीजिए, इसके मदद से आपका पेमेंट कर दीजिए, आसानी से आपका पेमेंट हो जाएगा और आपको डोमेन नेम मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए ऑटो रिन्यू वगैरह ऑन नहीं है तो आपका डोमेन नेम ऑटोमेटिकली रिन्यू वगैरह नहीं होगा।
बाद में 16 डे के बाद आप डोमेन को कहीं पर भी ट्रांसफ़र कर पाएंगे।
तो I hope कि दोस्तों आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसे हेल्पफुल वीडियो मिलते रहे। Thank you for watching this video.